Welcome back to my another new video. तो गाइस आज हम रिव्यू करने वाले हैं baleno का मिड मॉडल का। की कुछ ऐसी दिख जाती है, सुजुकी का बैजिंग मिल जाता है। तो गाइस चलो स्टार्ट करते हैं। ये लिक्विड डिज़ाइन मिल जाता है, मारुति इसको लिक्विड डिज़ाइन बोलती है। और ये we cut में मिल जाती है ग्रिल इसको आपके सामने से। और अगर पास से हम इसकी लाइट देखें तो we cut में मिल जाती है, नॉर्मल लाइट मिल जाती है। इसके अंदर हेलोजन बल्ब दिया गया है। इससे ऊपर वाले मॉडल में जाओगे तो उसमें प्रोजेक्टर लैम्प मिल जाता है और यहाँ पे साइड में इंडिकेटर दिया गया है। फ्रंट की अगर ग्रिल की बात करें तो ग्रिल काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है, क्रोम के साथ फिनिशिंग दी गई है इसको। ध्यान से देखोगे तो काफ़ी अच्छी शेप बन रही है, नीचे जाके वी में बिल्कुल शेप बना रहे हैं। और ये प्लास्टिक में आपको ग्रिल मिल जाती है और बीच में आपको सुजुकी का लोगो मिल जाता है। और ग्रिल आपको काफ़ी शानदार दी गई है। ये नीचे आपको बम्पर मिल जाता है ब्लैक फिनिशिंग के साथ, उसके नीचे ग्रे है। और नीचे अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात करते हैं तो 170 mm का मिल जाता है और इसमें आपको पूरे 12 वेरिएंट मिल जाते हैं baleno के अंदर। और अब मैं आपको बता दूं अगर साइड में इसकी फॉग लैंप में, तो फॉग लैंप भी इसके नॉर्मली मिल जाते हैं आपको हेलोजन बल्ब के साथ। इससे टॉप मॉडल है उसमें आपको प्रोजेक्टर मिल जाते हैं और आप बाहर से लगवा सकते हो उसमें। और अगर मैं आपको अगर साइड से दिखा दूँ तो ये विंडशील्ड मिल जाती है। विंडशील्ड में अगर आप वाइपर चलाते हो तो काफ़ी अच्छे से यूज़ होता है, बड़ी विंडशील्ड है काफ़ी, और वाइपर भी उसी हिसाब से काफ़ी बड़े दिए गए हैं जो गाड़ी का शीशा एक बारी में अच्छे से साफ़ कर देते हैं। में आपको मिरर ऐसे मिल जाते हैं ड्यूल टोन में, ब्लैक एंड क्रोम की फिनिशिंग के साथ, और ऑटोमेटिक फोल्डेबल मिरर है विद इंडिकेटर। इसमें आपको ग्रे, ब्लैक और क्रोम की फिनिशिंग दी गई है जो इसके साइड मिरर को काफ़ी शानदार दिखने में बना देती है। और ये ऑटोमेटिक है पूरा। अब TYRE के ऊपर आते हैं तो TYRE आपको मिल जाता है 16 इंच का ट्यूबलेस। अगर इससे ऊपर वाले मॉडल्स में जाओगे तो उसमें आपको एलॉय मिलेगा नॉर्मल सा, जो कि जितना खास नहीं होता, ठीक ठाक दिखने में होता है। साइड में आप देख सकते हैं बीजिंग में इन्होंने ब्लैक यूज़ करा गया और ऊपर से आप देख सकते हैं टॉप रूफ नॉर्मल ऐसी दिखती है, सिल्वर कलर का पेंट नॉर्मल जो मिल जाता है। साइड में आपको ग्रिल में आपको ब्लैक पेंट मिल जाता है जो गाड़ी को काफ़ी अच्छी लुक देता है। दरवाजे काफ़ी शानदार बना देता है देखने में। और साइड में भी आप देखोगे तो डोर हैंडलर में नॉर्मल सिल्वर पेंट है और डोर ओपनर्स में। और मैं आपको और दिखा दूं अगर साइड से तो यहाँ पे पेट्रोल टैंक मिल जाता है नॉर्मल पेट्रोल टैंक भरवाने के लिए, और ये अंदर से खुल जाता है, ऑटोमेटिक है। साइड से अगर मैं बता दूं तो इसकी लेंथ आपको मिल जाती है 3995 mm की, विड्थ आपको मिल जाती है 1745 mm की, एंड हाइट इसमें मिल जाती है आपको 1510 mm की। और इसका कर्व वेट गाड़ी का मिल जाता है आपको 935 kg का, जो गाड़ी के हिसाब से काफ़ी अच्छा है। कार की बात करें तो गाड़ी काफ़ी शानदार दिखती है। इसके 12 के 12 वेरिएंट में पीछे से सारी गाड़ियाँ ऐसी ही दिखती है। और अगर मैं आप थोड़ा सा पास जाके आपको LED back lights दिखाऊँ तो ये देखो गाइस, ये सब मेरी पर्सनली फेवरेट लाइट्स हैं।
बैक लाइट और इंडिकेटर के साथ साथ LED lights मिल जाते हैं। यहाँ पे आपको baleno की बैजिंग मिल जाएगी अगर थोड़ा ध्यान से देखोगे, और यहाँ पे आपको सुजुकी की बैजिंग मिल जाएगी, और साइड में जैसे ही आप जाओगे वहाँ पे आपको नेक्सा की बैजिंग मिल जाएगी। तो गाइज़ ये सब काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है गाड़ी की लुक के लिए। ये डीफॉगर दिए गए हैं बैक मिरर में, ये पीछे वाइपर दिया गया है जो काफ़ी अच्छे से यूज़ होता है। ये पर्सनली मैंने यूज़ करा हुआ है, ये अच्छे से क्लीन कर देता है। ये काफ़ी यूज़फुल चीज़ है, सब गाड़ियों में होनी चाहिए। ये आपको टेल लाइट मिल जाती है पीछे, सिंपल सी छोटी सी। ये आपको माउंटेड एंटीना मिल जाता है जो टूटा हुआ है, स्पॉइलर मिल जाता है। ये आपको क्रोम के साथ फिनिशिंग दी गई है पीछे डिग्गी में, जो गाड़ी की लुक को और बढ़ा देती है। ये आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं पीछे। और नीचे से अगर मैं गाड़ी की बात करूँ तो कहीं से लगी हुई नहीं लगती। और नीचे से अगर मैं बिल्कुल दिखाऊँ तो जंग वंग कहीं नहीं लगा हुआ गाड़ी में, एकदम गाड़ी अच्छी कंडीशन में है। ये डिग्गी में आपको गाइस 339 लीटर का स्पेस है, देख सकते हैं। स्टील व्हील मिल जाता है नॉर्मली जो मिल जाता है, और साइड में आपको काफ़ी जगह मिल जाती है सामान रखने की। इसमें आपको डिग्गी में लाइट नहीं मिलती, और अगर आप आगे सीट फोल्डेबल कर लोगे तो इसमें और 600 लीटर का स्पेस बन जाता है, जो गाड़ी की काफ़ी अच्छी खूबी है। पीछे से डिग्गी आपको नॉर्मली मैंने दिखा दी है, ऐसे ही दिखती है। अब चलो अंदर से गाड़ी को दिखाऊंगा तो अंदर से गाड़ी और ज़्यादा अच्छी लगती है। चलो मैं आपको अंदर ले चलता हूँ गाड़ी के। आपको दिखा दूँ तो अंदर से सीट गाइड्स कुछ ऐसी मिलती है ब्लैक और सिल्वर में, क्योंकि गाड़ी के अगर मैं साइड से डोर दिखा दूँ तो ब्लैक के साथ सिल्वर के साथ फिनिशिंग दी गई है इसको, जो गाड़ी की लुक काफ़ी अच्छी कर रही है। उसी के साथ सीट कवर भी बनाए गए हैं आफ्टर मार्केट से। और गाइस चलो मैं आपको बैठ के दिखा दूँ। गाइस लेग रूम तो काफ़ी अच्छा खासा है, लेकिन इसमें आपको अंदर थाई सपोर्ट काफ़ी मिसिंग होगा। लेग रूम अच्छा खासा है, बल्कि एक्स्ट्रा ही है, लेकिन लेग रूम में ये मार खा जाती है। और हेड रूम की बात करूँ तो इसमें भी कम है, हेड रूम काफ़ी कम है। आगे से सही है लेकिन पीछे वाले बंदों के लिए कम है। यहाँ पे आपको डोर ओपनर मिल जाता है, सेंट्रल लॉकिंग मिल जाती है गाड़ी में। और गाइस ये आपको विंडो अप डाउन के लिए ऑटोमेटिक मिल जाता है, ये डोर ओपनर मिल जाता है, और ये आपको पीछे भी आर्म रेस्ट मिल जाता है। हाँ गाइस ये पीछे आर्म रेस्ट वाला सिस्टम मेरे को काफ़ी पर्सनली पसंद आया। यहाँ पे आपको स्पीकर मिल जाता है, और यहाँ पे आपको 1 लीटर की बोतल का स्पेस मिल जाता है। और गाइस यहाँ पे आप सामान रख सकते हैं, जो अपना न्यूज़पेपर मैगजीन, यहाँ पे आप चार्जर लगा सकते हैं, पीछे वालों को पैसेंजर के लिए दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे आप कॉइन्स रख सकते हैं, और साइड में भी सेम डोर मिल जाता है जो राइट साइड में मिल जाता है आपको। हेडरेस्ट गाइस निकाल के रखे हुए हैं पीछे, क्योंकि गाइस कोई रीज़न था इसलिए, लेकिन निकालना बट ये सेफ्टी रूल्स के लिए अच्छे हैं। और यहाँ पीछे भी आपको हेडरेस्ट मिल जाते हैं, बीच में नहीं मिलता लेकिन दोनों तरफ आपको हेडरेस्ट मिल जाता है, जो काफ़ी यूज़फुल है। गाड़ी की कुशनिंग काफ़ी ज़्यादा अच्छी दी गई है, सामने भी और पीछे भी, इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया बैठने में। और गाइस ये बैठने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा है, कंफर्टेबल है काफ़ी। गाड़ी को पकड़ने के लिए होल्डर्स मिल जाते हैं, एक यहाँ मिल जाता है, एक लेफ़्ट साइड में मिल जाता है और एक बैक साइड राइट में मिल जाता है। ड्राइवर साइड नहीं मिलता ये। ये सेफ्टी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है जब आप पॉटहोल से गुजरते हैं। और अगर अब मैं आपको पीछे से कैबिन दिखा दूँ तो काफ़ी ज़्यादा आगे से बिग लगता है। देखो भाई STERRING कितना का अच्छा खासा अच्छा लग रहा है। अगर आगे से बात करें तो STERRING आपको कुछ ऐसा मिल जाता है, अच्छा खासा छोटा STERRING मिल जाता है जो आपको सियाज और स्विफ्ट में भी देखने को मिल जाता है। और ये काफ़ी अच्छा रहता है जब आप गाड़ी ड्राइव कर रहे हो। ये आपको बटन्स मिल जाते हैं वॉल्यूम का, मोड, म्यूट का और चैनल चेंज करने का। ये चारों बटन आपको यहाँ मिल जाते हैं जो अच्छे से फिनिशिंग के साथ दिए गए हैं। यहाँ पे सुजुकी का लोगो मिल जाता है और यहाँ पे आपको 2 एयरबैग्स मिल जाते हैं और यहाँ पे आपको ब्लूटूथ कॉलिंग जैसे ऑप्शन मिल जाते हैं STERRING में। तो STERRING काफ़ी अच्छा बनाया गया है। ये आपको MID मिल जाती है जो काफ़ी यूनिक है। साइड में जाते हैं तो यहाँ पे आप कॉइन्स रख सकते हैं। यहाँ पे आपको हैंड ब्रेक मिल जाती है। हैंड ब्रेक के नीचे भी आप मोबाइल रख सकते हैं आराम से। यहाँ पे आपको 5 गियर मैनुअल मिल जाते हैं और रिवर्स के साथ। यहाँ पे आपको और जगह मिल जाती है जो काफ़ी ह्यूज है। इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा स्पेस बनाया गया है कार के अंदर। सामने से कंसोल कुछ ऐसा दिखता है जो काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव है। अगर आप यहाँ पे जाओगे तो यहाँ पे भी एयरबैग का साइन दिया गया है और अगर आप इसको खोलोगे तो यहाँ पे आपको खाली मिरर मिल जाएगा विदाउट लाइट। इसमें आपको कोई लाइट प्रोवाइड नहीं करती, जो मुझे काफ़ी दुख होता है इसमें। और इस साइड में आपको पेपर रखने की जगह मिलती है, इसमें लाइट वाइट कुछ नहीं मिलती, सिंपल सादा मिलता है। यहाँ पे आपको 2 लाइट्स मिल जाती है जो रात को काफ़ी पावरफुल है, पीछे तक रोशनी जाती है। अगर हम बैक इसकी शीशे की बात करेंगे मिरर की, तो ये भी काफ़ी अच्छा खासा दिया गया है। ये ऑटोमेटिक नहीं है, ये मैनुअल है। और यहाँ पे आपको मिरर्स के कंट्रोल दिए गए हैं, साइड मिरर्स के। यहाँ पे आपको चाइल्ड लॉक जैसे और ऑटोमेटिक विंडोज़ के कंट्रोल दिए गए हैं। यहाँ पे भी आपको आर्म रेस्ट मिल जाता है, यहाँ पे आपको पकड़ने की जगह मिल जाती है और ये पीछे से प्यारा सा छोटा सा आर्म रेस्ट मिल जाता है। नीचे आप 1 लीटर तक की बोतल रख सकते हैं और साइड में न्यूज़पेपर वगैरह। यहाँ पे आपको ब्रेक, एक्सीलेटर जैसे ऑप्शन मिल जाते हैं जो अभी न्यू है एकदम, इनकी रबड़ नहीं घिसी हुई। यहाँ पे आपको कुछ बटन मिल जाते हैं डीफॉगर और लाइट जैसे, और डमी बटन्स मिल जाते हैं कुछ। और अब अगर हम साइड में जाता हूँ, एसी वेंट्स दिखाता हूँ, तो यहाँ पे सिल्वर की फिनिशिंग दी गई है। साइड में भी आपको मिल जाते हैं जो क्रेटा जैसे थोड़े थोड़े लगते हैं। साइड में भी आपको नॉर्मल ऐसा मिल जाता है, ऊपर नीचे करने का ऑप्शन। और जहाँ गाइस इसमें एक ख़ास ऑप्शन है, अगर आप इसको नीचे कर दोगे तो लॉक हो जाएगा, ऊपर कर दोगे तो ओपन हो जाएगा, जिसमें वेंट्स एयर रोक लेता है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर लगा मेरे को पर्सनली। और गाइस यहाँ पे आपको फ्रंट से दिखा दूँ तो ग्लव बॉक्स दिखा दूँ तो ग्लव बॉक्स में काफ़ी अच्छी खासी जगह मिल जाती है। इसके अंदर कूलिंग नहीं आती, कूलिंग ग्लव बॉक्स नहीं है, नॉर्मल ग्लव बॉक्स है। और यहाँ से अगर मैं दिखा दूँ, यहाँ पे नॉर्मल कंट्रोल मिल जाते हैं वाइपर के, और यहाँ पे हेडलाइट्स के कंट्रोल मिल जाते हैं डिपर जैसे।
और गाइस अगर मैं अब आपको सामने MID दिखा दूँ तो ये देखो गाइस कुछ इस तरह की दिख रही है, जो टेम्परेचर दिखा देती है, एवरेज दिखा देती है, हीट का भी दिखा देती है, कौन सा डोर ओपन है ये तक बता देती है गाइस, आपने बेल्ट लगाई है या नहीं लगाई ये तक बता देती है। और गाड़ी सिर्फ अभी 12,000 चली है, तो गाड़ी की परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा अच्छी है। और रात में अगर आप देखोगे तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगेगी गाइस। ये एकदम ब्लू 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 कलर की MID जो हमेशा हर किसी को अच्छी लगती है, ये ब्लू और वाइट के कॉम्बिनेशन के साथ बनाया गया है। और साइड में अगर मैं यहाँ पे हैज़र्ड लाइट का ऑप्शन मिल जाता है, जिसे आप पार्किंग लाइट भी बोलते हैं। यहाँ पे आपको AC का कंट्रोल मिल जाता है, इसे हाई करोगे तो हाई यहाँ से हो जाएगा और यहाँ से लो हो जाएगा। वैसे तो ये ऑटोमेटिक है, आपको इसको छेड़ने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे AC का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे मोड मिल जाते हैं, फेस पे लेनी है या फिर लेग में लेनी है हवा। और यहाँ पे ऑटो का ऑप्शन मिलता है, अगर ऑटो कर दोगे तो अपने आप टेम्परेचर सेट करके बाहर के हिसाब से सेट करके उसे AC पे सेट कर देगी और काफ़ी अच्छी कूलिंग होगी। मैं आपको लास्ट में इसका म्यूजिक सिस्टम भी समझा दूंगा, वो भी काफ़ी अच्छा खासा दिया गया है। अब आते हैं बाहर की तरफ जल्दी से। जो maruti suzuki हर गाड़ी में आपको ये इंजन मिल जाता है। इसका इंजन 1197 cc का है और एवरेज इसकी 21 की है। और उसकी पावर की बात करें तो 83 PHP की है और उसमें टॉर्क आपको मिल जाता है 115 NM का, जो गाड़ी के हिसाब से काफ़ी अच्छा खासा है। गाड़ी को ड्राइव करोगे तो इसका सस्पेंशन भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको समझ में आता है। तो गाइस अब गाड़ी की आपको साउंड सुना देता हूँ। इन 1 2 3 आवाज़ सुन लिया, काफ़ी शांत आवाज़ है, इसमें कोई आवाज़ ही नहीं है। और ये आपको नॉइज़ कटर मिल जाता है, गाड़ी के बाहर आवाज़ ना जाए, अंदर कैबिन में भी आवाज़ ना आए। तो गाड़ी चला के दिखाते हैं, अब स्टार्ट करते हैं। इसमें कोई आवाज़ महसूस नहीं होती, गाड़ी में 0% नॉइज़ है। और गाइस इसका AC इतना अच्छा वर्किंग है, इतनी धूप में भी अच्छा खासा चल रहा है। अब पहला सवाल गाइस जो लोग पूछते हैं, ये गाड़ी इतनी क्यों बिकती है, तो गाइस सिंपल सा आपको आंसर दे दूँ, इस प्राइस रेंज में इस गाड़ी को बेस्ट बनाया गया है। इसमें जो कस्टमर है जो चीज़ें मांगता है उसको सब मिल जाते हैं। इस प्राइस में और कोई गाड़ी ऐसी चीज़ें नहीं देती, इसलिए ये गाड़ी बेस्ट कार है। इसलिए इस गाड़ी पे 12 वेरिएंट निकाले गए हैं और वो धड़ाधड़ बिकते हैं। गाड़ी वेटिंग में चलती है और अब भी। और गाइस गाड़ी की अगर मैं बात करूँ सस्पेंशन की, सस्पेंशन इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिया गया है। सस्पेंशन में दिल जीत लेती है गाड़ी। हाँ, अगर आप 100 क्रॉस करते हो तो इसमें आपको बॉडी रोल महसूस होगा, अच्छा खासा बॉडी रोल इसमें महसूस होने वाला है 100 क्रॉस करते ही। बट वो आप थोड़ा सोच सकते हैं क्योंकि गाड़ी की रेंज भी तो आप अगर देखोगे तो अच्छी खासी दी गई है। और गाइस अगर मैं गाड़ी की अगर आपको TYRE की बात करूँ, 16 इंच के हिसाब से गाड़ी में बैलेंस काफ़ी अच्छा खासा गाड़ी बना लेती है चलने में। कंपेयर लोग i20 से करते थे, हर कोई इसका i20 के साथ वीडियो बना रहा था गाइस, पर मेरे पर्सनल व्यू से मानूँ i20 इसके बिल्कुल बराबर भी नहीं है। हाँ, i20 की बॉडी अच्छी है भाई गाइस, इस रेंज में ये i20 को बिल्कुल फेल कर चुकी है। जितने इसने मॉडल निकाले हैं वो i20 ने नहीं निकाले उतने मॉडल। गाड़ी को मैं मोड़ता हूँ तो गाड़ी का काफ़ी STERRING क्विक रिस्पॉन्स करता है। और चलो गाइस अब मैं इसका आपको म्यूज़िक सिस्टम सुना देता हूँ।
Breathe you in like oxygen. Oh, in another.
तो गाइस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं आप सभी को नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye.